राम राम किसान साथियों, Mandi ke bhav यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं लेकर आया हूँ नरमे के भाव। सबसे पहले शुरुआत करूँगा मैं कॉटन के रेट के बारे में, क्या कुछ चल रहा है इन दिनों में। तो शुरुआत करते हैं पहले कॉटन से, फिर बताऊंगा मैं आज के ताज़ा भाव। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अगर पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। स्पिनिंग मिलों की खरीद सीमित होने से महाराष्ट्र में कॉटन की कीमतों में कीमतें रुकी, दैनिक आवक ज़्यादा। नई दिल्ली 18 अप्रैल। स्पिनिंग मिलों की खरीद सीमित होने के कारण महाराष्ट्र की मंडियों में मंगलवार को कॉटन की कीमतें रुकी रही, जबकि राज्य की अन्य मंडियों में कपास की दैनिक आवक ज़्यादा रही। आज राज्य के कपास उत्पादक क्षेत्रों में मौसम साफ है। राज्य की मंडियों में कपास की दैनिक आवकों में बढ़ोतरी हुई है। वैसे ही राज्य के किसानों के पास कपास का बकाया स्टॉक ज़्यादा है, अतः आवक अभी बनी रहेगी कुछ दिनों के लिए। व्यापारियों के अनुसार पहली बार अप्रैल महीने में राज्य की मंडियों में इतनी कपास की आवक हो रही है तथा माना जा रहा है कि अभी डेढ़ दो महीने आवकों का दबाव बना रहेगा, इसलिए स्पिनिंग मिलें इन्वेंट्री नहीं बढ़ा रही। धागे में स्थायी एवं निर्यात मांग सामान्य तुलना में कमज़ोर है, जिसके कारण स्पिनिंग मिलें सीमित मार्जिन से कार्य कर रही हैं। उधर राज्य की मिलों में अभी भी डिस्पेंसरी का सामना करना पड़ रहा है, इसलिए मिलें भाव घटाकर कॉटन बेचना नहीं चाहती। अतः घरेलू बाजार में अभी बड़ी तेजी मंदी के आसार नहीं हैं। बिनौले के भाव में आज दूसरे दिन पचास रुपये कमज़ोर हुआ। घरेलू वायदा बाजार में आज कॉटन की कीमतों में मिला जुला रुख देखा गया। अप्रैल तेईस वायदा अनुबंध में कपास की कीमतें दो रुपये तेज होकर भाव पंद्रह सौ इक्यासी रुपये प्रति बीस किलो हो गई। इस दौरान एमसीएक्स पर अप्रैल तेईस वायदा अनुबंध में कॉटन की कीमतों में एक सौ चालीस रुपये कमज़ोर होकर बासठ हज़ार सात सौ बीस रुपये प्रति कैंडी रहा रहा। मंगलवार को राज्य की मंडियों में कपास की आवक पचास हज़ार गांठ की हुई। अब गांठ एक सौ सत्तर किलो की हुई, जबकि पिछले कारोबार दिवस में आवक पैंतीस हज़ार गांठ की हुई थी। राज्य की मंडियों में आज कपास के भाव में चौहत्तर सौ से आठ हज़ार रुपये और बिनौले के भाव में बत्तीस सौ से चौंतीस रुपये प्रति क्विंटल क्वालिटी क्वालिटी अनुसार बोले गए।
सिलोड लाइन में कॉटन तीस बटे तीस प्लस एम एम किस्म का भाव तिरसठ हज़ार से तिरसठ हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति कैंडी रहे। नागपुर एवं यवतमाल लाइन में कॉटन तीस एम एम किस्म का भाव बासठ हज़ार पाँच सौ से तिरसठ हज़ार रुपये और उनतीस पॉइंट पाँच एम एम का भाव बासठ हज़ार से बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये और उनतीस एम एम किस्म की कॉटन के दाम इकसठ हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार रुपये प्रति कैंडी रहे। अकोला लाइन की मंडियों में उनतीस एम एम किस्म की कॉटन के दाम इकसठ हज़ार से इकसठ हज़ार पाँच सौ रुपये और अट्ठाईस पॉइंट पाँच प्लस कॉटन के दाम सब साठ हज़ार पाँच सौ से इकसठ हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति क्वालिटी के अनुसार भाव देखे गए। अब नरमे के ताज़ा भाव। अबोहर मंडी में नरमा सात हज़ार सात सौ से सात हज़ार आठ सौ पिचासी रुपये, आरवी कपास भाव सात हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये, क्लब कपास का भाव आठ हज़ार पाँच सौ पचास रुपये, सिरसा मंडी में नरमा सात हज़ार सात सौ से सात हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये, सिरसा में कपास नौ हज़ार नौ सौ रुपये, ऐलनाबाद मंडी में नरमा सात हज़ार आठ सौ पंद्रह रुपये से सात हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये, फतेहाबाद में नरमा सात हज़ार आठ सौ रुपये, बरवाड़ा में नरमे का भाव सात हज़ार नौ सौ इकतीस रुपये, आदमपुर में नरमा बोली आठ हज़ार छत्तीस रुपये, हनुमानगढ़ में नरमा भाव आठ हज़ार एक सौ पचास, रावसर मंडी में नरमे का भाव आठ हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को अच्छी तरह से पूरी तरह से सुनें। एक दो मिनट देखकर चले जाते हैं, अपने भाव देखते हैं। हमने आपके लिए इतनी मेहनत की है, कृपया करके एक लाइक तो बनता ही है वीडियो पर। धन्यवाद साथियों।